हेलो एवरीवन, आज है 8 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Manappuram Finance के बारे में। 101 102 रुपए के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है और पिछले लंबे समय से अगर आप देखोगे तो Manappuram Finance में लगातार हमें गिरावट देखने को मिल रही है। बीच बीच में थोड़ी बहुत रफ्तार दिखा देता है, लेकिन उसके बाद हमेशा ये टूट ही रहा है। वीडियो में हम डिस्कस भी करेंगे कि Manappuram Finance हाल फिलहाल में जिस प्राइस पर ट्रेड कर रहा है क्या वो अट्रैक्टिव है कि नहीं, और अगर खरीदारी के लिए सही मौका कब आएगा यहाँ पर, मतलब कौन सा लेवल होगा जहाँ पर खरीदारी के मौके बन सकते हैं। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Manappuram Finance अगर आप देखो तो एक सौ एक, एक सौ दो रुपये का ये शेयर है। एक महीने में अगर आप देखोगे तो 3% तक टूटा भी है। एक सौ पाँच रुपये पर ट्रेड कर रहा था, वहां से टूट कर ये नाइन्टी टू रुपीज़ तक गया था, लेकिन उसके बाद बढ़िया रफ्तार पकड़ी और वापस अब ये 100 रुपए के ऊपर ट्रेड कर रहा है। लेकिन एक साल का ग्राफ देखोगे तब तो 47% की बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। दो सौ बाईस रुपए से टूट गया था, इससे पहले भी 100 रुपए से टूट कर ये 80 तक गया था, वापस बाउंस बैक किया, 100 रुपए से ऊपर निकले, 110 रुपए पर पहुंचा, वापस टूट कर 90 के करीब पहुंचा, वापस अब ये तेजी दिखा रहा है। लेकिन अगर आप क्या, अगर हम देखें तो एक डिसाइसिव ब्रेकआउट देखने को नहीं मिल रहा है, यहाँ पर लगातार ये प्रेशर में है। अगर आप 5 साल में भी देखोगे तो 5 साल का भी जो सबसे बड़ा इसका लो था, 5 साल में भी अभी 2.5% की गिरावट है, और जो सबसे बड़ा लो था इसका 5 साल का वो 70 रुपए के करीब था 2018 में। तेजी बनी थी अगर आप देखो, लेकिन कोविड के वक्त अगर ये टूटा भी था ना तो 92 रुपीज तक गया था। इस बार भी अगर आप देखो तो 92 रुपीज पर जाने के बाद तेजी दिखा रहा है। तो पहली चीज सपोर्ट तो डेफिनेटली जो, जो 90 रुपए का सपोर्ट लेवल है वो अच्छा मेरे हिसाब से है, वहां पर मौके बन रहे हैं बाइंग के। टूट कर वहां से बाउंस बैक भी देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अगर शेयर्स नीचे की तरफ जाता है, 90 की तरफ जाने की कोशिश करता है, 95 के नीचे जब भी होता है थोड़ी बहुत क्वांटिटी ऐड करने के मौके बन सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि डेफिनेटली कंपनी दिक्कत में ज़रूर है और इनके जो फाइनेंशियल्स है वो थोड़े से ख़राब है पिछले क्वार्टर्स के, जून क्वार्टर के। लेकिन अगले क्वार्टर के फाइनेंस कैसे रहेंगे, रिजल्ट्स कैसे रहेंगे, वो देखना इंटरेस्टिंग होगा। Manappuram Finance अगर आप देखोगे तो फंड रेजिंग का भैया प्लान ये लोग कंसिडर भी कर रहे हैं, और अक्टूबर मतलब इसी महीने में अगर आप देखोगे तो फंड रेजिंग को लेकर भी कोई ना कोई अपडेट आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा एक और बड़ा ब्रोकरेज फर्म है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज, उनकी तरफ से Manappuram Finance में खरीदारी करने की सलाह है और 147 रुपीज़ का टारगेट दिया है, जो कि काफ़ी बड़ा टारगेट मेरे हिसाब से, अच्छा टारगेट कह सकते हो आप इसको। Manappuram Finance अगर आप देखोगे तो कंपनी जो है वो मिड कैप शेयर है, 8,500 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देखें तो 43 लाख से भी ज़्यादा का इसका वॉल्यूम्स हमें देखने को मिल रहा है। अच्छी क्वांटिटी तो अ, अ, नहीं कह सकते, लेकिन हाँ फिर भी डिसेंट वॉल्यूम जरूर कहूंगा। दिक्कत यहाँ पर ये हुई है कि कंपनी के जो रेवेन्यू अगर आप देखोगे तो वो एक झटके में टूटे जरूर थे, मतलब स्टेबल है, मतलब बढ़ नहीं रहे, स्टेबल है।
1500 करोड़ के रेवेन्यू है, 280 करोड़ का इनका प्रॉफिट था, जो कि पिछले साल 436 करोड़ का था और इवन पिछले क्वार्टर में 260 करोड़ का था। तो उसके मुकाबले तो थोड़ा सा बढ़ा जरूर है, लेकिन पिछले साल के मुकाबले काफ़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो Manappuram Finance के हम शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में भी बात करेंगे। 37% का डिविडेंड भी इन्होंने पे किया था इस बार, उसके बारे में भी आगे हम बात करेंगे। तो Manappuram Finance अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली जहाँ पर जियोजीत कैपिटल है उन्होंने अकुमुलेट करने की सलाह एक सौ, एक सौ सत्ताईस का टारगेट है, लेकिन पिछले महीने के इनकी ये सलाह थी। देखो बेचने की सलाह कोई नहीं दे रहा है, मैं भी नहीं दूंगा। पहले चीज़ नहीं बेचना चाहिए इसको, अगर बेचना ही है तो मौके बनेंगे 110 120 रुपए के आसपास, 100 रुपए के आसपास बेचने के मौके नहीं है। बाइंग के मौके जो बनेंगे वो 95 रुपए के नीचे बनेंगे। इतना ही नहीं, अगर आप देखो तो हाँ बड़े बड़े लोगों की खरीदारी की सलाह जरूर है यहाँ पर, एक सौ छब्बीस, एक सौ, एक सौ तीस रुपए के टारगेट है। लेकिन अगेन मैं कहता हूँ ये जो टारगेट होते हैं वो एक साल के टारगेट होते हैं। आपको ये नहीं मानना चाहिए कि एक महीने में हो जाएंगे, दो महीने में हो जाएंगे। इतना ही नहीं, अगर आप देखोगे तो प्रमोटर ने खरीदारी करी है अभी पिछले ही महीने बड़ी क्वांटिटी में। नंद कुमार वीपी जो प्रमोटर है 29 सितंबर को 1.5 लाख शेयर खरीदे हैं 93 रुपीस पर, और दो ट्रांजेक्शन हुए थे 28 और, और 29 को 1.5 लाख शेयर खरीदे गए थे उनकी तरफ से, मार्केट से खरीदे गए थे, ओपन मार्केट से परचेज किए हैं 93 रुपीस पर। मतलब प्रमोटर खुद खरीद रहे हैं 93 रुपीस पर ओपन मार्केट से। तो डेफिनेटली भैया अगर जाता है ये शेयर आपको 95 के करीब मिलता है तो डेफिनेटली आप कह सकते हो कि खरीदारी के मौके हैं वो। यहाँ पर इनके रेवेन्यू बढ़ रहे थे, लेकिन 2022 में थोड़ी सी गिरावट आई है रेवेन्यू में। 6330 करोड़ का रेवेन्यू 6000 करोड़ पर आया है। लेकिन अगर आप देखोगे तो लगातार काफ़ी अच्छे रेवेन्यू का ग्रोथ था, लेकिन 22 में वो थोड़ा सा थम गया और यही वजह है कि शेयर में आपको गिरावट भी देख, देखने को मिली। प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो वो अच्छी तरीके से बढ़ रहे थे। 675 करोड़ का प्रॉफिट 950 करोड़ रहा, फिर 1480 करोड़ रहा, फिर 1724 करोड़ रहा, लेकिन बाद में टूटकर 1328 करोड़ पर आ चुका है। अभी भी इनका प्रॉफिट जो है वो कम ही है, क्योंकि क्वार्टरली 280 करोड़ का प्रॉफिट इनका हुआ था पहले क्वार्टर में। अगर हम एवरेज भी निकालते हैं तो जो एवरेज बनती है वो 1100-1200 करोड़ के आसपास की बनती है, जो कि डेफिनेटली इससे भी कम है। तो इनको अपने प्रॉफिट्स को बढ़ाने पड़ेंगे, इनको अपने रेवेन्यू को बढ़ाने पड़ेंगे, क्वार्टरली रिजल्ट्स है उसको इंप्रूव करना पड़ेगा, और जैसे ही वो चीज़ें देखने को मिलेगी तब हम इस कह सकते हैं अच्छा चलो इसको लॉन्ग टर्म के लिए भी कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन एटलीस्ट इनके जो प्रॉफिट्स है, रेवेन्यू है, वो बढ़ने ज़रूरी है। जो कम हो रहे हैं वो नहीं होना चाहिए, बढ़ने ज़रूरी है। यहाँ पर Manappuram Finance खरीदारी करने का सही मौका है और डेफिनेटली जिस प्राइस पर ट्रेड करे वो प्राइस सस्ता भी है। 6.43 का इसका पी है और सेक्टर पी 20 का है, मतलब सस्ता तो है पहली चीज़, ठीक है, महंगा नहीं है, सस्ता है। लेकिन अगर जाता है 95 के आसपास तो वहाँ पर और अच्छे मौके बन सकते हैं। और मैंने पहले भी कहा है कि देखो हमेशा एक चीज़ याद रखो कि एक हमेशा एडिशनल फैक्टर रखो, क्वेश्चन फैक्टर रखो कि वेट करो यार, 8 से 10% गिरावट का वेट करो, बाद में ऐड करते चले जाओ इसको। खरीदारी करने का सही मौका है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। डिविडेंड की अगर हम बात करें, हाँ तो डिविडेंड अगर आप देखोगे तो कंपनी ने जो डिविडेंड पे किया था इस बार वो अच्छा था, खराब नहीं है।
इस साल तीन बार ये डिविडेंड भी पे कर चुके हैं, तीन बार पचहत्तर पैसे, पचहत्तर पैसे, पचहत्तर पैसे, तो अच्छा डिविडेंड है। सौ रुपए का शेयर आपको तीन बार साल में डिविडेंड पे कर, अभी भी शायद नवंबर में एक बार और करेगा पचहत्तर पैसे का। तो कई बार डिविडेंड पे कर रही है ये कंपनी और अस्सी परसेंट एनालिस्ट भी कहते हैं कि खरीदारी करो, लॉन्ग टर्म में पैसा बना है, बैंक एफडी से अच्छा पैसा बना है, करंट प्राइस कम है अभी इस, इसकी इंस्ट्रिक वैल्यू से। लॉन्ग टर्म से मतलब वेरी लॉन्ग टर्म, ठीक है। अगर आप इसको कंपेयर करोगे एक साल पहले से तब कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन अगर आप मैक्सिमम चार्ट कंपेयर करोगे तब वो देखोगे कि हाँ भैया पैसा तो बना है, यहाँ पर एक सौ अस्सी परसेंट का ग्रोथ ज़रूर है और बीच बीच में कई बार ये डिविडेंड भी पे कर चुके हैं, वो भी हैवी डिविडेंड पे आउट कर चुके हैं। Manappuram Finance अगर मैं इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न पे जाऊँ तो शेयर होल्डिंग पैटर्न के अकॉर्डिंग 35.15% की होल्डिंग है प्रमोटर के पास, 12.43 म्यूचुअल फंड्स, 1.07 डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन, 28.91% की होल्डिंग बहुत बड़ी है एफआईएस के पास है, 22.44% की होल्डिंग रिटेल और अदर्स के पास है, उसमें से भी रिटेल इन्वेस्टर के पास 16.16% की होल्डिंग है। और देखा जाए सितंबर से अगर मैं कंपेयर करूंगा तो प्रमोटर ने खरीदारी सितंबर के मुकाबले अभी थोड़ी बढ़ाई है, प्रमोटर की खरीदारी जो है वो बढ़ी है। और दूसरी ओर प्रमोटर के साथ साथ किन की खरीदारी बढ़ी है वो अगर हम देखें तो प्रमोटर के साथ साथ रिटेल वालों की खरीदारी बढ़ी है, एफआईएस ने बिकवाली करी जरूर है। ओवरऑल Manappuram Finance अगर आपको ये मिलता है सौ रुपये के नीचे, नब्बे पिचानवे के आसपास अगर मिलता है, अगर आपको उस लेवल पर मिलता है तो हाँ डेफिनेटली थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करने के मौके वहां पर बन सकते हैं। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Manappuram Finance के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.